अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और हमारी।
हेलो फ्रेंड्स, ये Sukhdev Taneja चैनल है और मैं आपका स्वागत करता हूँ। और आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे OnePlus 5 smartphone का, और जिसकी लॉन्चिंग जो है जून 2017 में ही हुई है। और इसकी सबसे अच्छी बात कि OnePlus 5 में पहली बार ड्यूल कैमरा है और इसमें आपको रैम मिलेगी 6 और 8 इन डिफरेंट मॉडल। तो अब जो है हम आपको इसको खोल कर दिखाते हैं। देखने से पहले जो है हम आपको इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन जो इसके ऊपर मेंशन है, तो ये है OnePlus A5000 model है, स्लेट ग्रे इसका कलर है और 64 GB variant है। OnePlus 5 में जो है आपको दो मॉडल मिलेंगे, जिसमें एक में 64 GB internal memory होगी और दूसरे में जो है 128 GB internal memory होगी। और प्राइस का जो हम कंपैरिजन देखें तो 5000 के करीब इन दोनों मॉडल में अंतर है। ये वाला मॉडल जो है आपको 33,000 रुपीज़ का ऑलमोस्ट मिल जाएगा ऑनलाइन। और इसकी अगर हम मैन्युफैक्चरिंग डेट देखें जून 2017, तो ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं लिखा। तो अब जो है हम आपको ये खोल कर दिखाते हैं। तो हमने जो है इसको 2-3 दिन इस्तेमाल किया, टेस्ट किया कि ये वास्तव में कैसा फ़ोन है। तो ये आपके सामने है OnePlus 5। तो अगर हम design और वेट की बात करें तो ये फ़ोन जो है काफ़ी हल्का है। लुक वाइज बात करें तो ये हमें काफ़ी अच्छा लगा और काफ़ी लग्जरी लगा, यानी कि काफ़ी कॉस्टली इसका लुक है, स्टाइलिश है। बट ये जो है इसकी एक लिमिटेशन है, अगर आपके हाथ से बाय चांस छूट जाए तो ये शॉक प्रूफ नहीं है। आपको कोई अच्छा सा गार्ड पीछे से ज़रूर लगवाएं, क्योंकि ये काफ़ी हमें डेलिकेट लग रहा है, काफ़ी नाजुक लग रहा है पीछे से ख़ास तौर पे। अगर हम इसके पॉइंट्स देखें तो नीचे जो है आपके माइक्रो USB port है for the data transfer charging, और ये आप जो है देख रहे हैं राइट साइड, ये है 3.5 ऑडियो जैक, और इसी के साथ जो है आपको एक माइक का पिन लग जाएगा। और इसमें सबसे अच्छी बात है कि इसमें 3 पिन माइक पिन है, यानी कि for the clear sound recording आपको इसमें 3 माइक मिल रहे हैं। इसमें जो है वाईफाई है जो कि पहली बार AC support करता है, यानी कि जितने भी पुराने मोबाइल हैं या सस्ते मोबाइल हैं उसमें N grade तक सपोर्ट करता है, पर ये वाला फ़ोन जो है AC mode तक सपोर्ट करता है, यानी कि वाईफाई जो है इसमें काफ़ी फास्ट चलेगा अगर आपके राउटर में AC mode है। और अगर हम इसके यहाँ पर देखें, ये जो है सिम ट्रे है जिसको खोलने के लिए यहाँ पर ये छेद दिया हुआ, और ये है पावर बटन। और अगर हम इसके लेफ्ट साइड देखें तो यह है नोटिफिकेशन बार, यानी कि जिससे आप नोटिफिकेशन चेंज कर सकते हैं। और ये जो है आपका ऑडियो अप एंड डाउन या जूम घटाना या बढ़ाना आप कर सकते हैं।
और इसके जो है ऊपर कोई भी इसका पॉइंट नहीं है, कुछ भी नहीं है ऊपर। और यहाँ पर जो है आपका ड्यूअल कैमरा है। ड्यूअल कैमरे का जो इसमें सबसे बड़ा फंक्शन है या फ़ायदा है फॉर the photography mainly, यानी कि इससे जो है डेप्थ फोटोग्राफी कर सकते हैं। इसमें डबल कैमरा होने के कारण जो है आप सेल्फी लेते हुए या कोई पिक्चर लेते हुए बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं। और ड्यूअल कैमरा होने के कारण जो है इसकी फोकस जो है काफ़ी फास्ट है, लेस देन 3 सेकेंड। और इसमें जो है ये इसकी LED flash है। इसमें जो सामने का जो फ्रंट कैमरा है वो 16 मेगापिक्सल है। और अब जो है हम आपको इसको ऑन करके दिखाते हैं। जब तक ये स्टार्ट होता है तब तक हम इसके आपको एक्स्ट्रा पार्ट दिखा देते हैं जो इसके साथ आ रहे हैं। तो ये हम इसको खोल देते हैं। इसमें तो है आपकी मैनुअल्स और इसकी पिन मिलेगी, जिससे आपको ये सिम खोलने में आसानी रहेगी। और इसके अंदर देखिए ये आपका डैश चार्जर है और इस डैश चार्जर से जो है आपका जो ये मोबाइल है 1 आवर में जो है अराउंड 80% तक चार्ज हो जाता है। और ये जो है इसकी डैश केबल है। तो इसमें जो है आपका ये अगर आप पोर्ट देखें, यानी कि इसका जो चार्जिंग का, तो ये स्पेसिफिक है, यानी कि जो नॉर्मल जितने भी हमारे एंड्रॉयड फ़ोन है आपके सामने हमने डिब्बे रखे हुए हैं, उसमें जो चार्जर पिन होती है वो उससे थोड़ी सी डिफरेंट है, तो आप थोड़ा केयर करें। और अगर आप दूसरा चार्जर लगाएंगे तो ये सपोर्ट नहीं करेगा। और ये अगर हम इसके चार्जर को देखें, इसका चार्जर की क्या स्पेसिफिकेशन है, इनपुट जो है 200 टू 240 वाट और आउटपुट जो है इसमें 5 वाट और जो करंट देता है 4 एम्पेयर। तो जैसे डैश चार्जर है या फिर ये मोटोरोला का टर्बो चार्जिंग है, ये दोनों लगभग बराबर ही हैं। और इवन जो है इसका जो फिंगरप्रिंट सेंसर है, अगर हम मोटोरोला के G4 plus, Moto G5 plus या मोटो Z के प्रिंट फिंगर की बात करें तो दोनों में क्विक रिस्पॉन्स है, यानी कि बहुत ही तेज़ी से रिस्पॉन्स करता है और बिल्कुल एक्यूरेट रिस्पॉन्स करता है। तो इसका ये बेनिफिट क्या होता है कि आपको अगर अपनी मोबाइल को जो है ऑटो स्लिप में चला जाता है, उससे जगाने के लिए बार बार इसको जो है बटन दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको बार बार अपना पासवर्ड भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जस्ट आपने यहाँ पर उंगली लगाना और ये जो है एक्टिवेट हो जाएगा। तो अब जो हम इसके प्रोसेसर और इंटरनल मेमोरी और रैम की बात करें तो ये हमारे पास ऐप है। अगर आपके पास कोई नया फ़ोन हो तो आप अगर उसकी इंटरनल स्पेसिफिकेशन चेक करना चाहते हो तो ये CPU Z नाम की ऐप होती है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसमें जो है आपकी अगर एक्चुअल क्लॉक स्पीड देखें तो 300 मेगाहर्ट्ज़ से लेकर 2.64 गीगाहर्ट्ज़ ओक्टा कोर प्रोसेसर। देखें GPU इसमें एडिनो GPU है जिसकी जो एक्चुअल स्पीड जो है 540 है।
अगर हम इसके display की बात करें तो इसमें जो है 5.5 inch AMOLED capacitive touch screen है, जिसका जो पिक्सल डेंसिटी है 400 dpi यानी कि डॉट पर इंच। ये जो है फुल HD है और इसका जो प्रोटेक्शन है गोरिल्ला ग्लास है। और एक और अच्छी बात है कि इसमें जो है कंपनी ने अपनी तरफ से टच गार्ड प्रोटेक्शन दिया हुआ है। आप चाहो तो इसको बदल सकते हैं, उतार सकते हैं। 6 GB इसमें रैम है और 64 GB internal memory है, जिसको आप बढ़ा नहीं सकते। अगर आपको ज़्यादा मेमोरी चाहिए तो आप 128 GB वाला वर्जन भी परचेज़ कर सकते हैं, जो प्राइस वाइज है थोड़ा सा कॉस्टली है, अराउंड 38,000 का आपको मिल जाएगा। आपको और स्पेसिफिकेशन बताएं और डिटेल में बताएं तो इसमें जो है हमें सबसे अच्छी बात लगी कि आप इसको रीडिंग मोड में भी कर सकते हैं। जैसे ये display में आप जाइए और यहाँ पर ये देखिए ये रीडिंग मोड है, यहाँ पर आप टच कर दीजिए और टर्न ऑन रीडिंग मोड, तो ये जो है जैसा आपका अमेज़न किंडल होता है वैसा ही इसमें display बन जाता है, जिससे कि आप अंधेरे में आप इसको पढ़ सकते हैं। तो आपकी जो आंखों पर जो स्ट्रेस है वो कम से कम पड़ेगा। इसको ऑफ करना हो तो आप इसको दोबारा टच कर दीजिए। आपको एक्चुअल में कितनी स्टोरेज मिल रही है तो ये देखिए इसमें जो है आपको जस्ट 52.67 GB मिल रही है और जिसमें से जो है 2.76 हमारी ऐप ने ले ली। तो आपको थोड़ा बहुत अनकन्वीनियंस हो सकते हैं अगर आप फुल HD video record करते हैं, हाई क्वालिटी फ़ोटो लेते हैं, तो इसकी इंटरनल मेमोरी बहुत जल्दी बढ़ जाएगी। पर आजकल जो है वायरलेस वाईफाई स्टोरेज डिवाइस होते हैं आजकल जो है आप चाहो तो OTG cable के द्वारा मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, पेन ड्राइव लगा सकते हैं, तो डाटा आप इसमें ट्रांसफ़र कर सकते हैं आसानी से। और अगर हम इसकी बैटरी लाइफ की बात करें, इसमें जो है आपको बैटरी मिल रही है अराउंड 3300 mAh battery मिल रही है, जिसको आप रिमूव नहीं कर सकते। और ये देखिए ये भी बता देता है कि इसमें कितना टाइम का बैकअप है, तो ये बता रहा है 45% आपकी बैटरी। ये नॉर्मली जो है एक दिन तक चल जाएगी अगर आप इसमें कोई गेम्स ना खेले, कोई हाई क्वालिटी वीडियो ना चलाए। और इसमें जो है अगर हम इसके एंड्रॉयड सिस्टम की बात करें तो इसमें जो है स्टॉक एंड्रॉयड नहीं है, इसमें जो है ऑक्सीजन OS version है जो कि बेस है एंड्रॉयड वर्जन 7.71 के। अगर हम बात करें इसके ऑपरेटिंग सिस्टम की, इसकी स्मार्टनेस की, बेटर है as compare to stock Android. इसमें आपको ज़्यादा फीचर मिल जाएंगे, ज़्यादा कंट्रोल मिलता है, यानी कि बेटर कंट्रोल मिलता है। उसी हिसाब से थोड़ी बहुत इसकी परफॉर्मेंस जो है डाउन हो जाती है as compare to the stock Android system. और अगर हम इसके कैमरे की बात करें तो कैमरा जो है इसका सबसे ख़ास इसका कैमरा है। और आप ये देखिए क्विक ऑटो फोकस है इसमें, बहुत तेज़ी से ये फोकस करता है और क्लियरिटी बहुत ज़्यादा है। अगर हम इसमें टच करें, फ़ोटो खींच के दिखाएं आपको, टच किया एक फ़ोटो खींच गई, और इधर आप करेंगे तो ये आपका वीडियो मोड स्टार्ट हो जाएगा।
ये जो है 4K video record कर सकता है, full HD video at the frame rate 60 या full HD video at the frame rate of 30 और 720 video at the frame rate of 30। तो इसमें कई प्रकार की आपको सेटिंग मिल जाएगी। अगर आप इस पर टच करोगे तो ये 2x पे चला जाएगा। और इसमें जो है आप अगर हम सेटिंग में देखें तो ये आपको इसमें कई सारे आपको मोड मिल जाएंगे, जैसे pro mode, time lapse mode, slow motion, portrait. और पोर्ट्रेट में जो है आप डुअल कैमरा आप करते हैं, यानी कि डेप्थ इफेक्ट होता है इसमें कि आप चाहो तो पीछे का जो है एरिया आप ब्लर कर सकते हैं। तो कई प्रकार के इसमें आपको डिफरेंट इफेक्ट मिल जाएंगे। अगर आपको फोटोग्राफी का शौक है तो ये कैमरा जो है काफ़ी अच्छा है इसका, और इसमें जो क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया है। यदि हम हाई एंड फ़ोन से कंपेयर करें जैसे कि गूगल पिक्सल या एप्पल 7, तो उस मुकाबले में जो है इसका कैमरा थोड़ा सा फीका पड़ता है, बट फिर भी इसकी जो क्वालिटी है बहुत ही अच्छी है। ये था हमारा quick review about the OnePlus 5 phone. अगर हमारे पर्सनल व्यू की बात करें तो ये फ़ोन हमें काफ़ी अच्छा लगा। इसमें आपको कई प्रकार के कंट्रोल मिल जाएंगे, कई प्रकार के आप इसमें शॉर्टकट बना सकते हैं। प्रोसेसिंग की बात करें तो ये कभी भी लैग नहीं करता। आप इसमें कई प्रकार की मल्टीपल ऐप खोल सकते हैं, आपको ये कभी भी रिस्पॉन्ड नहीं करेगा, आपको परेशान नहीं करेगा। और सबसे अच्छी बात है कि इसमें जो है इसका कैमरा भी ज़बरदस्त है, इसकी जो है Display भी काफ़ी अच्छी है, यानी कि इसकी क्लियरिटी आप देखें तो काफ़ी क्लियरिटी है। अगर इसकी थिकनेस और वेट की बात करें तो ये फ़ोन हमें काफ़ी हल्का और काफ़ी अच्छा लगा। और अगर हम इसकी नेगेटिव पॉइंट की बात करें तो इसमें मोटे मोटे 2-3 पॉइंट हमें लगे कि किसी प्रकार की इंटरनल मेमोरी नहीं डाल सकते। ये जो है हमें काफ़ी डिसपॉइंट करता है। अगर आप इसको सनलाइट में ले जाए तो Display जो है उसका थोड़ा सा आपको पढ़ने में दिक्कत आएगी। तीसरा जो पॉइंट है कि इसमें जो है वीडियो स्टेबलाइजेशन नहीं कर सकते जब आप इसको रिकॉर्ड करें 4K। तो ये तो खैर माइनर सा ही इसमें नेगेटिव पॉइंट है। तो हमारी राय है कि आप इस फ़ोन को ज़रूर परचेज़ कीजिए अगर आप इतना अफोर्ड कर सकते हैं, अगर आपकी जेब में 33,000 रुपीज़ हैं। और मैं कह सकता हूँ कि ये पैसा वसूल फ़ोन है। अगर हम जो है सबसे महंगे स्मार्टफोन की बात करें जैसे गूगल पिक्सल या एप्पल 7, तो उसके प्राइस में और इसके प्राइस में अगर कंपेयर करें तो हाफ है, यानी कि वो 20 से 30 हज़ार रुपये आप महंगे हैं, जबकि ये आपको 33,000 में वो सारे फ्यूचर सारे बेनिफिट दे रहा है जो कि एक महंगा फ़ोन आपको देता है।
तो ये हमारा रिव्यू था। हम जो है इस प्रोडक्ट का लिंक जो है अपने चैनल में ज़रूर डालेंगे, आप चाहो तो वहाँ से इसको ज़रूर परचेज़ कर सकते हैं। अगर इसके display की बात करें तो ये काफ़ी शार्प है और ये देखिए बिल्कुल एज तक है, यानी कि तो इसमें वीडियो देखने का मज़ा कुछ और है, काफ़ी अच्छा है। इसमें आप गेम खेलें तो काफ़ी आपको अच्छा फील होगा। तो ये हमारा ये वीडियो यहीं ख़त्म होता है। धन्यवाद।
हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको दिखाएंगे OnePlus 3 का अनपैकिंग और रिव्यू दिखाएंगे। ये आज ही हमने डिलीवरी हुई है, अमेज़ोन से ऑर्डर किया था। जैसा कि आप जानते हैं ये सिर्फ Amazon.com site में ही मिलता है, इनका टाई अप है। तो ये है आपका OnePlus 3। इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग ईयर जो हमें मिली है जुलाई 2016 की है और ये इंपोर्ट हुआ है अगस्त 2016 में। इसकी मैक्सिमम रिटेल प्राइस 27,999 की है और सेम प्राइस में आपको अमेज़ोन में मिलेगा अभी। हमने अभी इसको 15 अगस्त के डील में ख़रीदा था, तो हमें कैशबैक मिलेगा क्रेडिट कार्ड की कंपनी की तरफ से। तो ये आप देख सकते हैं इसकी बैकग्राउंड में। तो अब हम आपको ये खोल के दिखाएंगे। इसके ख़ास बात ये है कि इसमें डैश चार्जिंग है। इसका मतलब ये है कि इसका ये अपना ऐसा गारंटी देते हैं कि हाफ आवर में 60% बैटरी चार्ज हो जाएगी, जो कि अभी तक के मोबाइल फ़ोन में सबसे ज़्यादा फास्ट है। ये आपका पहला लुक है। ये इसका एक नोट है CEO की तरफ से। तो ये है आपका OnePlus 3 का फ़ोन। ये देखेंगे तो ये अभी सिर्फ ग्रे कलर में ही अवेलेबल है। ये इसका कैमरा, इसकी फ्लैश लाइट और ये कोई स्टिकर लगा हुआ है जिस पे लिखा हुआ है place your SIM in the SIM card tray, then insert the tray back into the device, please do not insert SIM directly into the device. So इस बात का आप ध्यान रखिए कि यहाँ पे ये पिन है, जैसे ये एक्चुअली एप्पल फ़ोन्स में होता है, ये पिन जो ये होल है इस पर पिन लगाना है तो इसे ट्रे बाहर आ जाएगी, फिर उस पर सिम रख के इसको अंदर दबाना है, इसको डायरेक्ट आपको यहाँ पे नहीं घुसाना है। तो ये आपका मोबाइल फ़ोन हो गया। ये इसका आगे बाकी देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। यहाँ से हम खींच के निकाल सकते हैं। तो ये इसका पूरा सेट है जो मैं आपको बता रहा था कि इसके अंदर एक तो स्टार्ट की गाइड है, इंग्लिश के अंदर में है, तो इसमें इसके फीचर्स, इसको हार्डवेयर कैसे हैंडल करना है वो सब इसमें बता रखा है। और ये मैं बता रहा था ये जो पिन है ये पिन की हेल्प से ही आप इसको यहाँ पे अगर आप डालेंगे तो ये ट्रे बाहर आ जाएगी। जैसे कि आप देखना होगा ये ट्रे हल्की सी बाहर आई है। इस ट्रे के अंदर आपको सिम डालने हैं। तो ये डुअल सिम है तो इसके अंदर दो दो सिम्स की जगह है। तो ये दो नैनो सिम इसके अंदर आते हैं। दो नैनो सिम आप इसके अंदर ऐसे डाल के इसको बंद कर सकते हैं। तो ये पिन इसी पर्पज़ के लिए, ये पिन के बिना आप इसको नहीं खोल सकते। तो इस पिन को आपको संभाल के रखना होगा। इसमें सेफ्टी इंफॉर्मेशन भी बुकलेट है अंदर, आप देखेंगे सेफ्टी इंफॉर्मेशन है। और इसके अंदर एक स्टिकर है, नेवर सेटल का एक स्टिकर दिया हुआ है इन्होंने। और इसमें कुछ भी नहीं है। और ये अब आपका चार्जर आ गया। ये केबल है, काफ़ी लंबी लग रही है। और साथ में इसका ये टर्बो चार्जर है। ये वही चार्जर है जिससे आपके आधे घंटे के अंदर 60% चार्ज हो जाएगा। तो इसमें डैश चार्जर भी लिखा हुआ है, डैश। तो यह काफ़ी बल्कि है, हैवी है, ट्रैवलिंग के टाइम थोड़ा अनकंफर्टेबल हो सकता है आपको। तो आप नॉर्मल USB chargers भी लगा सकते हैं। जब आप घर पे होंगे फास्ट चार्जिंग चाहिए होगी तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। तो ये है आपका फ़ोन। तो इसकी जो विड्थ है बहुत ही पतला फ़ोन है और हल्का वेट वाइज भी हल्का, इतना हाथ में आराम से कैरी कर सकते हैं आप, पूरा हाथ इसमें आराम से आ जाएगा। ऑन करके दिखाता हूँ इसको ऑन कैसे करना है। यहाँ पे ये पावर का बटन है, इसमें थोड़ी बहुत बैटरी स्टार्टिंग में होती है। तो ये आपका फर्स्ट लुक है जैसे आप ऑन करेंगे। है तो एंड्रॉयड 6.0 बट इसके अंदर ऑक्सीजन OS इसके ऊपर इसका रैप किया हुआ है। ये स्टार्ट होने में शुरू में थोड़ा सा टाइम लेता है। तो बस इसमें ये आपका welcome कहा गया है, इंग्लिश आपको कौन सी लैंग्वेज में आपको करना है। तो इसमें देखेंगे तो काफ़ी लैंग्वेजेस हैं। अगर India के हिसाब से देखेंगे तो Hindi भी है, मराठी है, उर्दू है, बंगला है, और ये सब तेलुगु भी है इसमें, और कन्नड़ भी, तमिल भी है। तो आप इसमें से कोई भी लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। अभी हम इसमें US English select कर रहे हैं। अब हम नेक्स्ट में जाते हैं। तो ये अभी पूछ रहा है कि आपको इमोजी वाला कीबोर्ड चाहिए कि गूगल वाला कीबोर्ड चाहिए। अब हम अभी बाय डिफ़ॉल्ट गूगल वाला ही रखते हैं। फिर आगे वाईफाई के बारे में पूछ रहा है, वाईफाई आपको कौन सा कनेक्ट करना है। इसको फ़िलहाल हम स्किप करते हैं।
फिर डेट टाइम के स्टैंडर्ड के बारे में पूछेगा, ये हम अभी ऐसे ही सेट कर रहे हैं। नाम के बारे में पूछ रहा है, फ़ोन पे सेट फिंगरप्रिंट के बारे में पूछ रहा है। फिंगरप्रिंट में इसका यही फिंगरप्रिंट है, तो अगर मैं सेटअप फिंगरप्रिंट पर करता हूँ और नेक्स्ट करता हूँ, ये नेक्स्ट टाइम फिंगरप्रिंट से ही अनलॉक करेगा। तो इसमें आप देख रहे हैं सेट फिंगरप्रिंट्स के हिसाब से आप सेट कर सकते हैं, आप पिन के हिसाब से कर सकते हैं, पैटर्न या पासवर्ड, और कोई भी नहीं कर सकते। तो अगर इसमें यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि पैटर्न या पिन है वो मोर सिक्योर है फिंगरप्रिंट से। फिंगरप्रिंट आप कईयों का इसमें लिखा हुआ है कि may less secure than strong pattern and pin. So better है आप पिन या पासवर्ड ही सेट करें, क्योंकि फिंगरप्रिंट से सुनने में आया है कि इसकी बैटरी कंजम्पशन भी ज़्यादा होती है, क्योंकि हर बार कुछ भी टच होता है, ये इसका फिंगर सेंसर है, इसमें कुछ भी टच होता है तो एनालाइज करने लग जाता है कि ये फिंगरप्रिंट ऑथराइज करना है कि नहीं करना। और साथ साथ इसकी फिर बैटरी कंजम्पशन ज़्यादा होती है, फ़ोन भी गर्म हो जाता है, तो CPU run होता रहता है। तो बेटर है आप नॉर्मल पैटर्न पे सेट कीजिए। तो आप नेक्स्ट नेक्स्ट करेंगे तो आपको और ऑप्शंस देगा ये सब ऐड करने के लिए। तो फ़िलहाल हम अभी कुछ भी सेट नहीं करते, नो thanks करते हैं और हम स्किप कर देते हैं। ये गूगल सर्विसेज के टर्म्स एंड कंडीशन है, वो हम एक्सेप्ट करके नेक्स्ट करते हैं। अभी ये पर्सनल एक्सपीरियंस के लिए सेटिंग के लिए बोल रहा है, नेविगेशन कंट्रोल्स के बारे में बोल रहा है। ऐसे गेस्चर्स बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आपको कैसे गेस्चर्स सेट करना है। और ये आपका पहला स्क्रीन है, wallpaper by default never settle के हिसाब से इसका वो है। ये आपका लुक एंड फील है OS का। तो ये इनका शेल्फ है। इसमें ये देखेंगे दो बटन, ये टच वाले बटन है, फिजिकल बटन, बीच वाला भी आपका फिंगर सेंसर जैसा बटन है। ये इसका कैमरा है। तो जैसे आप देख रहे होंगे एक पॉपअप आ जाता है, डिसेबल करता है बैकग्राउंड, वो जैसे आपको फर्स्ट टाइम हम खोल रहे हैं तभी वो सब आपको गाइड कर रहा है। तो ये अब हम फिर इसको फ़ोटो खींचते हैं तो बहुत ही फास्ट है, बटन दबाते ही क्लैरिटी इसकी अच्छी है। तो इसमें ये रिवर्स करने के लिए आपको रिवर्स से फ़ोटो क्लिक करने, ये आपकी सेटिंग और ये आपका टच स्क्रीन रेजोल्यूशन वो सब देखने के लिए है। ये ऑटो फ्लैश डालनी है, हाई क्वालिटी चाहिए, वो सब सेटिंग्स हैं इसमें। HDR चाहिए या नहीं चाहिए। तो इस प्रकार ये आपका कैमरा है। इसमें ये गूगल्स की सारी ऐप्स हैं, प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स हैं। तो ये है आपका ओवरऑल फ़ोन जो हम अभी आपको दिखा रहे थे। ठीक है, तो 28,000 में 6 GB RAM मिल रही है। अगर हम आपको इसके उसमें दिख जाते हैं, मेमोरी में जाते हैं, तो आप देखेंगे कि इसमें टोटल मेमोरी है 5.6 GB। इसमें से स्टार्टिंग में 1.1 GB already default application से फिल्ड है और 4 GB फ़िलहाल इसमें फ्री है।
अबाउट फ़ोन में मैं क्लिक करता हूँ तो इसमें आप देखेंगे कि मॉडल नंबर A3003 है, रैम 6 GB है, स्टोरेज 64 GB है, इसके अंदर कोई SD card नहीं लग सकता है, एंड्रॉयड वर्जन 6.01 है और ऑक्सीजन OS 3.21 है। और ये बैटरी का इनका ये UI है कि कैसे कंजम्पशन हो रही है, कितनी देर और फ़ोन चलेगा। तो ये आपका फ़ोन के बारे में है। तो जैसे देखा जाए तो इस रेंज में 28,000 अराउंड में जो इसकी प्रोसेसर है, जो इसकी रैम है, वो बाकी फ़ोन से काफ़ी अच्छी है। इनफैक्ट आप इसको ईज़िली कंपेयर कर सकते हैं 60,000 रुपीज़ के फ़ोन के साथ जो कि एप्पल और सैमसंग के आते हैं। उसका हार्डवेयर और इसका हार्डवेयर लगभग बराबर है। तो ये अपनी रेंज में ही नहीं, बाकी अपने ऊपर की रेंज में भी सबसे अच्छा फ़ोन है। और ख़ास बात यह है इस बार कि OnePlus 1 और OnePlus 2 जैसे कि आपको सिर्फ इनविटेशन पे मिलता था, इस बार आप इसको बिना इनविटेशन के डायरेक्ट आप ख़रीद सकते हैं। ये है चाइनीज़ मेड, लेकिन क्वालिटी वाइज इसकी जो बॉडी है और जो इंटरनल प्रोसेसर है, जैसा कि आप जानते हैं कि क्वालकॉम के प्रोसेसर सबसे अच्छा रहते हैं, इसमें भी स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है, वो सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर है। अगर आपका अंदर का हार्डवेयर जो है वो सबसे अच्छी कंपनी का है जो कि क्वालकॉम है, तो बाकी बॉडी के ब्रांड के नाम से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। अंदर का जो मटेरियल है वो क्वालकॉम है। तो इनफैक्ट बाकी जो सस्ते प्रोसेसर आते हैं मीडियाटेक के चाइनीज़ मेड से, उससे 100 टाइम्स बेटर होगा ही होगा। तो आप ये मत सोचिए कि ये OnePlus company इतनी रिनाउंड नहीं है, क्योंकि अंदर जो उनका हार्डवेयर है वो बहुत ही रिनाउंड कंपनी का है। इनफैक्ट सैमसंग और एप्पल भी क्वालकॉम के ही प्रोसेसर यूज़ करते हैं। तो आप बिना सोचे समझे आप इसको ख़रीद सकते हैं अगर आपका बजट 28,000 के आसपास है तो। मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगा कि अगर आप इसका केस कवर लेने का सोच रहे हैं तो हो सके तो फ्लिप कवर लीजिएगा। फ्लिप कवर में क्या होता है, इसके आगे एक कुशनिंग आ जाती है। उस कुशनिंग से अगर ये फ़ोन स्क्रीन के बल भी गिरता है तो इसकी स्क्रीन में क्रैक नहीं आएंगे, उसको प्रोटेक्ट करेगा। तो अगर आप नॉर्मल केस लेते हैं वो पीछे का कवर बॉडी को कवर करता है, स्क्रैच को कवर करता है, बट आगे की बॉडी फिर भी एक्सपोज रहती है। अगर ये इसकी स्क्रीन के बल गिरेगी तो टूटने के बहुत चांसेस रहते हैं। तो इसलिए अगर आप अच्छा सा कोई फ्लिप कवर लेंगे तो हमेशा जब भी गिरेगा फ्लिप, मैक्सिमम फ्लिप रह के ही गिरेगा, तो ये प्रोटेक्ट रहेगा। ये एक सजेशन थी जिससे आपका फ़ोन कई कई साल तक बिना किसी प्रॉब्लम के टूटे फूटे चलता है। तो अमेज़ोन में हमें 12 मंथ का एक्सीडेंटल वारंटी मिल रही है। आइडिया से 6 मंथ के लिए डबल डाटा मिल रहा है पैकेज का, और साथ ही साथ 500 रुपीज़ का ई बुक का वाउचर मिल रहा है अमेज़ोन की तरफ से। तो ये ऑफर में, और साथ में हमें था 1500 रुपीज़ कैशबैक मिलेगा SBI credit card के थ्रू हमने लिया था। तो फ्रेंड्स ये था OnePlus 3 का रिव्यू।
आपको अगर कुछ भी क्वेश्चन जानना हो आप नीचे कमेंट्स में लिख सकते हैं, हम आपको क्वेश्चन का रिप्लाई करेंगे। ओके फ्रेंड्स, होप आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए जो आपके डाउट्स हों।
और हम जोर से जोर से जोर से फंस गया।